Good morning students. Today we are going to solve book exercises of chapter number 18 that is Agencies of the UN, United Nations. इस चैप्टर की जो बुक एक्सरसाइजेस हैं अब हम उन्हें सॉल्व करेंगे। सो, आपकी पहली बुक एक्सरसाइज कौन सी है? Complete the following web chart. आपको ये वेब चार्ट दिया हुआ है, ठीक है, आपको इसको फिल करना है। इसमें क्या है? Special special agencies of the United Nations. United Nations की जो भी स्पेशल एजेंसीज थी जित, जितनी आप लोगों ने पढ़ी हैं, आपको उनके इस बॉक्स में नाम लिखने हैं, ठीक है। तो कितनी थी? सिक्स थी, ठीक है। कौन कौन सी? पहली थी UNICEF, UNICEF, F A O, UNESCO, फिर आपका था World Bank, W H O and last one is I L O. तो ये आपकी स्पेशल एजेंसीज थी किसकी? यूनाइटेड नेशंस की। फिर next exercise, fill in the blanks. आपको ये ब्लैंक्स दिए हुए हैं, आपको सेंटेंस पढ़ पढ़ने के बाद ये ब्लैंक्स को क्या करना है? फिल करना है, ठीक है। UNICEF was established in, UNICEF कब, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 1946 में। For child victims of the, किसके लिए हुई थी? जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जो चाइल्ड विक्टिम्स थे उन उनके लिए हुई थी, ठीक है, second world war. The headquarters of UNESCO are based in, UNESCO का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? वो किस कहाँ पे है? पेरिस में, ठीक है। Dash was the first woman to be elected as the president of the General Assembly in 1953। वो कौन सी ऐसी वुमेन थी जो इलेक्ट हुई president of the General Assembly में 1953 में? तो कौन थी वो? Mrs Vijaya Lakshmi Pandit. Next one is the dash aim to defeat hunger. आपको उस एजेंसी का नाम बताना है जिसका एम क्या है? हंगर को डिफीट करना, हंगर को हराना, ठीक है। तो उस एजेंसी का नाम है F A O. The U N strongly opposed, किसका अपोज करता है? अपार्थाइड और racial discrimination.
ठीक है, रंग भेद नीति का। Now next exercise is match the U N United Nation agencies with the international issues they handle. आपको यहाँ पे कॉलम ए में एजेंसीज का नाम दिया हुआ है, कॉलम बी में जो उन्होंने जो भी प्रॉब्लम्स थी, इशूज थी, उनको सॉल्व किए हैं। आपको बताना है कौन सी एजेंसी ने कौन से प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है। ठीक है, फर्स्ट है F A O, food and agriculture organisation. तो इसका क्या होगा? इसका होगा educate the farmers and improve agriculture productivity. मतलब फार्मर को एजुकेट करना है और जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है उसको इम्प्रूव करना है। तो यहाँ पे क्या होगा? ई। यूनिसेफ, यूनिसेफ किसके लिए होगी? आपका help children suffering due to malnutrition and poverty, उन बच्चों की हेल्प करना जो भूख और गरीबी से मर रहे हैं, ठीक है, या गरीबी से जूझ रहे हैं, ठीक है। फिर है I L O, L से मतलब लेबर, तो इसमें क्या होगा? Solve problems of industrial workers in member states. तो वर्कर से रिलेटेड है, तो वर्कर से रिलेटेड कौन सी एजेंसी है आपकी? यहाँ पे क्या होगा? डी होगा, I L O. W H O, World Health Organization, तो क्या होगा? इरेडिकेशन ऑफ पोलियो, पोलियो की रोकथाम के लिए, ठीक है। वर्ल्ड बैंक, ये क्या वर्ल्ड बैंक क्या करेगी? फंड प्रोवाइड कराएगी, ठीक है। Fund projects like construction of large dams for irrigation and production of hydro electricity, ठीक है। तो सो थैंक you class.